कैसे पता करें, कैसे चेक करें कि आपकी सिलाई मशीन का शटल, ये पटरी और दांत के नीचे जो पार्ट होता है, देखिए ये वाला पार्ट, इसे हम सिलाई मशीन का शटल कहते हैं। कैसे चेक करना चाहिए, कैसे पता करना चाहिए कि आपकी सिलाई मशीन की शटल की सेटिंग सही है या गलत, कहीं आपकी सिलाई मशीन का शटल की सेटिंग हिल तो नहीं गया है।
नमस्कार दोस्तों, मैं गोविंद, हमारे चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर सिलाई मशीन का शटल हिल जाता है तो उसको ऐसे सिलाई मशीन में काफ़ी सारी समस्या आती है, जैसे बार बार सुई टूटना, बार बार धागा काटना, सिलाई छोड़ छोड़ के आना, और भी काफ़ी सारी समस्या होने लगती है। लेकिन सवाल ये है कि हम कैसे पता करेंगे, कैसे चेक करेंगे कि हमारी सिलाई मशीन का जो शटल है उसकी सेटिंग हिली है कि नहीं, उसकी सेटिंग सही है या नहीं, कैसे पता करेंगे और कैसे पता करना चाहिए, इस वीडियो में हम यही जानने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
दोस्तों, सिलाई मशीन के शटल की टाइमिंग या सेटिंग हिली है कि नहीं, मतलब सेटिंग सही है या गलत है, चेक करने के लिए सबसे पहले आपको सिलाई मशीन के इस बूट और इस पटरी को खोलना है। इस पटरी और बूट को खोलने से पहले अगर आपकी सिलाई मशीन की सुई मशीन के अंदर नीचे है, इस सुई को ऊपर उठा लीजिए ऐसे देखिए, और ऐसे ऊपर उठाने के बाद फिर आपको इस बूट को, पहले बूट को खोलना है। ये देखिए ऐसे बूट को खोल लेना है। ये बूट को खोलने के बाद फिर आपको इस पटरी को खोलना है। देखिए इस पटरी में दो नट है, एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे। इस दोनों नटों को खोल लेना है, खोल के पटरी को निकालना है, तभी जाके आप चेक कर पाएंगे, देख पाएंगे। खुल जा। आते जाते गली में मेरा दिल धड़के, मेरे पीछे पड़े हैं आठ दस लड़के। ये देखिए नट खुल गए दोनों। अब नट खोलने के बाद इस वाली पटरी को साइड कर लेना, ठीक है, यहाँ से ऐसे साइड कर लेना ताकि ये पटरी आराम से निकल जाए ऐसे देखिए। फिर इसको ऐसे निकाल लेना पटरी को, ठीक है। और पटरी को निकालने के बाद अब यहाँ पर आपको ध्यान देना है। देखिए सबसे पहले तो मुझे इस सिलाई मशीन के दांत को खोलना पड़ेगा, क्योंकि मैं खोलूंगा तभी आपको वीडियो पूरा फ्रेश दिखा पाऊंगा साफ साफ। आपको खोलने की लोड नहीं है, आप बिना खोले ही चेक कर सकते हो। मैं खोल लेता हूँ इस दांत को। दोस्तों सबसे बड़ी खुशी मुझे पता है क्या है, आज ना जिस दिन मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ इस दिन मेरे चैनल पे पाँच हज़ार से ऊपर सब्सक्राइबर हो गए, पाँच हज़ार प्लस सब्सक्राइबर हो गए हैं। इसके लिए आप सभी को दिल से धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही प्यार और सपोर्ट बनाए रखें, हमारे चैनल की वीडियो देखते रहे, चैनल को सब्सक्राइब करते रहें। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो आप भी सब्सक्राइब कर दीजिए।
ये देखिए खुल गया नाथ। अब यहाँ पे आप ध्यान से देखने और समझने की कोशिश कीजिएगा, वीडियो को बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, ध्यान से देखने के और समझने की कोशिश कीजिएगा, ध्यान लगाइएगा। देखिए थोड़ा जूम कर लेता हूँ। देखिए सिलाई मशीन के शटल की दो मेन सेटिंग होती है, यानी कि शटल की दो तरह से सेटिंग करते हैं। एक तो हमारा पूरे शटल की सेटिंग होती है और जो दूसरा सेटिंग होता है वो होता है शटल के टाइमिंग सेटिंग। सबसे पहले हम बात करेंगे कैसे पता करेंगे, कैसे जानेंगे कि हमारे शटल की सेटिंग, पूरे शटल की सेटिंग सही है या गलत। देखिए शटल की सेटिंग सही है गलत चेक करने के लिए आपको दो जगह ध्यान देना पड़ेगा। ये देखिए एक यहाँ पे, एक यहाँ पे आपको ध्यान देना है। ये जो हमारा स्टॉपर है और जो स्टॉपर का ये हुक है, ये हमारे शटल में फंसा हुआ होता है। ये शटल को रोक के रखता है ताकि हमारा शटल घूमे ना, इसकी सेटिंग फिट बैठे। तो यहाँ पर आपको देखना है, यहाँ से शटल आपका निकला हुआ तो नहीं है, हिला हुआ तो नहीं है, जो अंदर का शटल वाला पार्ट होता है। एक चीज़ पे यहाँ पे ध्यान देना है, अगर यहाँ से निकला है तो समझिए कि आपका शटल घूम गया है, इसकी सेटिंग घूम गई है। और दूसरा चीज़ यहाँ पे ध्यान देना, देखिए ये जो शटल का आपको होल दिखाई दे रहा है, ये होल, यहाँ पे आपको चेक करना है कि जो आपकी ये सुई है, ये सुई इस होल में जाते समय कहीं टच तो नहीं हो रही है। अगर कहीं टच हो रही है तो समझ जाइए कि आपके शटल की सेटिंग, पूरे शटल की सेटिंग हिली हुई है, इधर उधर हिल गई है। ठीक है, एक चीज़ और ज़रूर चेक करें, ये भी देखें कि जो आपकी सिलाई मशीन की सुई है और शटल का ये हुक है, जब ये दोनों आमने सामने एक बराबर आते हैं तो यहाँ पे आपको देखना है, ध्यान देना है कि आपके सिलाई मशीन की सुई और शटल का हुक जब दोनों आमने सामने एक बराबर हैं तो इन दोनों के बीच में कहीं गैप तो नहीं है, इन दोनों के बीच में कहीं खाली जगह तो नहीं है। अगर गैप है तो समझ जाइए कि आपके पूरे शटल की सेटिंग सही नहीं है, इधर उधर हो गया है। ठीक है, अब बात करते हैं कि कैसे पता करेंगे कि हमारी सिलाई मशीन के शटल की टाइमिंग की सेटिंग सही है गलत। ये पता करने के लिए आपको चेक करने के लिए क्या करना है, देखिए आपको सिलाई मशीन के जो चक्का होता है जिसको घुमा के सुई हम ऊपर नीचे करते हैं, इस चक्के को सही डायरेक्शन में घुमाते हुए आपकी सिलाई मशीन की सुई को नीचे लेके आना है शटल के अंदर, ये देखिए ऐसे। और जब आपकी सिलाई मशीन की सुई ऊपर आने लगेगी और आपके शटल का हुक जब सुई के पास आएगा तो यहाँ पर आपको देखना है, ध्यान देना है, चेक करना है, ये पता करना है कि जो आपकी सिलाई मशीन की सुई में जो होल है उस होल से आपका शटल का ये हुक एक सूत ऊपर है कि नहीं। अगर एक सूत से ज़्यादा ऊपर है या फिर होल के पास है या फिर होल से नीचे है तो समझ जाइए कि आपकी सिलाई मशीन के शटल की टाइमिंग सही नहीं है, गलत है। और कैसे सेट करेंगे इसकी वीडियो मैं ऑलरेडी बना के अपने चैनल पर अपलोड कर रखा हूँ, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में लिख दिया हूँ, उस पर क्लिक करके भी आप देख सकते हैं या फिर आप हमारे चैनल पर भी जाके देख सकते हैं।
दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आप समझ गए होंगे कि कैसे पता करना चाहिए, कैसे चेक करना चाहिए कि आपकी सिलाई मशीन के शटल की सेटिंग हिली है कि नहीं, आपकी सिलाई मशीन के शटल की सेटिंग सही है या नहीं। मैं आशा करता हूं आप समझ गए होंगे अच्छी तरह से। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। जाइए हमारे चैनल पर और भी काफ़ी सारी वीडियो पड़ी हुई है, देखिए और सीखिए।